नमस्ते दोस्तों देसी मॉम किचन में आपका स्वागत है दोस्तों मैं आज बनाने जा रही हूँ मूली की पत्तों की सब्जी तो चलिए इनको हम काड़ते हैं इसी तरह से अभी हम सारी मूली काटते हैं मूली पत्ती बारिक काटके रख दिये और पाने में रखें बिगाने के लिए ताकि इनकी मट्टी उटी सारी साप हो जाए चबादी हमने पैन दो चम्माज तेल डाल दिया और इसमें जाएगा एक चम्माज धन्या पोडर और आदी चम्मा जाएगा हत्ती पोड़ा अब आदी चम्मा जाएगा लाल मिर्ची पोड़ा दो हरी मिर्ची कटी है बारी के भी जाएगी इसमें नमक जाएगा स्वार पनुसाब नमक कम डालेंगे कि मुलीक पतों में नमक ज्यादा हो जाता है तो इसमें जाएगा टमाटर दो बारी कटे हुए अब मुली को मच्छी से मिला दी थे सारे मसाले को toward वब शुरिए लाएगा से बारी कमाट करेंब करबेंगे तो हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि मुली को हमने डग दिया है सब्जी चैक करते हैं सब्जी बनी बनी की नहीं बनी तो अभी हमारी मुली की पत्त के सब्जी अच्छी से बनी नहीं है अभी पांच मिनट के लिए धक्या रख देते हैं ताकि अच्छी से हमारे मुली पत्ते की बन जाएं मुली की पत्ते की सब्जी बन के तयार हो चुकी है बहुत ही बढ़िया लग रही है अब देखें अब देखें अब हम मुली पते प्रेट में निकाल लेते हैं कि सब्जी तयार हो गई है और आप मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे वीडियो को सस्कारिब कर दिया वीडियो देखने के लिए दन्यबाद और मिलते हैं आपके अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते झाल झाल